लश्कर भी तुम्हारा, सरदार भी तुम्हारा, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा। इस दौर में हम जाए तो जाए कहा, क्योंकि कानून भी तुम्हारा और दरबार भी तुम्हारा। जी हाँ साथियों, मैं हूं हितेश और आप देख रहे हैं the think. 2008 के बॉम्बिंग के मुख्य आरोपी, महाराष्ट्र में मालेगांव में एक बॉम्बिंग हुई थी, उसके मुख्य आरोपी साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर, जो कि वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के सांसद है। भोपाल से उन्होंने 2019 में चुनाव लड़ा और इसके चलते हुए उन्होंने चुनाव जीता भी और वह वर्तमान में भोपाल में सांसद है। हाल ही में उन्होंने एक विवादित बयान दिया है जिसके वजह से वह अभी कटघरे के, कटघरे में फंसने वाली है। क्या है वो विवादित बयान, आइए जानते हैं। कर्नाटक में शिवमोगा एक जगह है, वहां पर एक कार्यक्रम में, आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने यह बयान दिया है कि आपने धर्म की सुरक्षा करने के लिए अपने घर में औजार, हथियार रखना बहुत जरूरी है। ज्यादा बड़े नहीं तो कम से कम सब्जी काटने वाले हथियार रखो, और हथियार रखो ही नहीं तो वो धारदार हथियार रखो जिसके वजह से सब्जी और दुश्मनों के सर भी कटना चाहिए। इस तरीके का विवादित बयान इन्होंने दिया है। साथियों, सबसे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए और इसके बाद में बात करते हैं कि इसकी डिटेल में इन, इन्होंने क्या कहा।
अपने घर में हथियार रखो, कुछ नहीं तो सब्जी काटने वाला चाकू जरा तेज रखो, स्पष्ट बोल रही हूं। हम भी सब्जी काटने वाले चाकुओं को जरा तेज रख लें, पता नहीं कब कैसा मौका आए। तो जब हम, जब हमारा सब्जी अच्छे से कटेगी तो निश्चित रूप से दुश्मनों के मुंह भी और सिर भी अच्छे से कटेंगे।
साथियों, अभी आपने वीडियो देखा, वीडियो में इन्होंने कहा कि अपने घर में औजार रखिए ताकि धर्म की रक्षा करने के लिए तुम्हें अपने दुश्मनों के गले और सर काटने के कभी वो काम भी आ सकता है। साथियों, मैं आपको बता दूं कि भारत देश में लोकतंत्र है और लोकतंत्र में किसी भी प्रोटेस्ट के दौरान या फिर इस भारत के प्रत्येक व्यक्ति को अपनी बात कर कहने का और बात बोलने का अधिकार है, अभिव्यक्ति स्वतंत्रता है। आर्टिकल 19 आपको अभिव्यक्ति स्वतंत्रता देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी बोल सकते हैं। ये असंवैधानिक बात इन्होंने कही है। भारतीय संविधान किसी भी प्रकार की हिंसा को बढ़ावा नहीं देता है, वह हिंसा पर रोक लगाता है। अगर आप प्रोटेस्ट करते हैं तो आपके हाथ में किसी भी प्रकार के औजार नहीं होना चाहिए जिसके वजह से सामाजिक माहौल खराब हो, हिंसात्मक वातावरण पैदा हो। ऐसे किसी भी तरीके से आप विवादात्मक बातें नहीं कह सकते। आपको लोकतंत्र के माध्यम से या फिर लोकतांत्रिक तरीके से आपको अपनी बात रखने का पूरा अधिकार जो है भारतीय संविधान आपको देता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की यह खासियत हो चुकी है कि आए दिन भारतीय संविधान के खिलाफ, फिर चाहे वो इस भारत में रहने वाले मुस्लिम समुदाय हो, इस भारत में रहने वाले खास करके निचले तबके के लोग हो, S C S T O B C लोग हो, इनके खिलाफ में विवादित बयान, हेट स्पीच करने की इनकी आदत सी हो चुकी है। अब बात करते हैं कि इस कार्यक्रम में उन्होंने क्यों ये शब्द कहा।
भारतीय जनता पार्टी के जितने भी कार्यक्रम होते हैं वो हिंदू आइडियोलॉजी से रिलेटेड होते हैं और हिंदू आइडियोलॉजी का मतलब यह है कि मुसलमानों से तुम्हारे अंदर घृणा होनी चाहिए। तुम मुसलमानों से घृणा भरे जो कार्यक्रम होते हैं ये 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 बताते हैं और उनमें ये ऐसे स्पीच देते हैं कि लॉ जिहाद के ऊपर ये बात करते हैं। तो इस तरीके से तुम अगर बात करते हो तो तुम्हारे बात से किसी भी धर्म की भावनाएं या फिर किसी भी धार्मिक समूह के लोगों की भावनाएं आहत नहीं होनी चाहिए। इस बात को आपने ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं बयानबाजी करना चाहिए। इसके पहले भी भारतीय जनता पार्टी के कुछ लोगों ने, खास करके साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने, जो कि मालेगांव के बॉम्बिंग में मुख्य आरोपी रह चुके हैं। ये आरोपी वहाँ के महाराष्ट्र में मालेगांव में एक बॉम्बिंग हुई थी, मार्केट में जब बॉम्बिंग होती तो वहाँ पर जिस गाड़ी में बॉम्ब लगाया होता है वो गाड़ी इनके नाम पर होती है और इनके समेत सात अन्य लोग भी होते हैं। उनको पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जाता है, उच्च न्यायालय के द्वारा इनको पुलिस हिरासत में लिया जाता है। बहरहाल जमानत में जमानत से बाहर आने के बाद में वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाती है और शामिल होने के बाद में 2019 में लोकसभा का वह चुनाव मध्य प्रदेश के भोपाल से लड़ती है। भोपाल कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ने के बाद में वह सांसद बन जाती है। अब देखिए कि पहले इनके ऊपर एक तो एक तो इनके ऊपर आतंकवाद का आरोप है, उसके बाद में वो जमानत के बाद में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेती है और उसके बाद में वो सांसद बन जाती है। और उसके बाद में देखिए कि वो संविधान विरोधी और किसी किसी जाति जाति या फिर वर्ण या फिर धर्म संप्रदाय के विरोध में वो अगर भाषण करती तो साथियों क्रोनोलॉजी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आए दिन इनके पार्टी के नेता, पार्टी के कार्यकर्ता हमेशा संविधान के खिलाफ में बात करते हैं, इस देश में मुस्लिमों के खिलाफ में बात करते हैं। इस देश में, इस देश के संविधान ने सबको अपनी बात रखने का हक और अधिकार तो दिया हुआ है, लेकिन आप आपकी बातों से किसी भी समुदाय की धार्मिक भावनाएं आहत नहीं कर सकते। इस बात का भी आपको ख्याल रखना जरूरी है। शायद भारतीय जनता पार्टी के लोग संविधान को नहीं मानते, इसलिए उनको इस बात से कोई खास फर्क नहीं पड़ता। लेकिन कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने इनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का निर्णय ले चुका है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इनके बयानबाजी के ऊपर क्या कहता है। इन्होंने हेट स्पीच दिया है। हेट स्पीच की परिभाषा मैं आपको इन शॉर्ट में बता दूं तो हेट स्पीच का मतलब यह होता है कि ऐसी ऐसी भाषा या फिर ऐसे शब्दों का प्रयोग जिसके वजह से किसी धार्मिक समुदाय की भावनाओं को आहत कर उनके उनके खिलाफ में बातें बोल करके कहीं ना कहीं सामाजिक वातावरण को धार्मिक वातावरण और सांप्रदायिक वातावरण बना रहा है, जिसमें हिंसा होने के जो चांसेस है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव दिशा में रहते हैं। और कहीं ना कहीं एक ही धर्म की बात कर, एक ही समुदाय की बात कर कट्टरपंथ का जो है संदेश वो अपने बातों से देते हैं, अपने शब्दों से देते हैं। तो इस तरीके की जो बातें हैं वो हेट स्पीच कहलाती है।
भारतीय दंड संहिता की माने तो एक सौ तिरपन ए के अनुसार इसकी, आ, इसकी, इसको परिभाषित किया गया है। तो साथियों, इस तरीके की जो भाषा है, इस तरीके के जो इस तरीके के जो स्पीच है, हेट स्पीच है, इनके द्वारा दिए गए हैं। अनंत हेगड़े नाम का व्यक्ति जो कि भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुक रखता है, उसने भी कुछ दिनों पहले संविधान को बदलने की बात की थी। जी हाँ साथियों, ये उस संविधान को बदलने की बात करते हैं जो इन, इनको इस देश में चुनाव लड़ने की आज़ादी देता है, जो इनको इस देश में अभिव्यक्ति की आज़ादी देता है, जो इनको इस देश में सभी भारतीयों के साथ में जो अधिकार इनको मिलते हैं वो सभी को मिलते हैं। ये इनको अधिकार देने वाले संविधान को ख़त्म करने की या फिर उसको बदलने की बात करते हैं। कुछ दिनों पहले ऐसा ही हेट स्पीच यहाँ पर भीमा कोरेगांव अभी एक जनवरी को मनाया गया और वहाँ पर करणी सेना का एक व्यक्ति अजय सेंगर भी बोलता है कि भीमा कोरेगांव का उस विजय स्तंभ को गिरा देना चाहिए, बुलडोजर से उसने गिराने की मांग की है और महाराष्ट्र सरकार को उसने ज्ञापन भी सौंपा है। तो इस तरीके से किसी समाज की धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली जो भाषा है, यह भारतीय जनता पार्टी के लोग और उनकी जितनी भी विंग्स है, जो भी सामाजिक विंग्स के नाम पर काम करती है, इन लोगों के द्वारा संविधान और संविधान के साथ में इस देश में हिंदू मुस्लिम भाईचारे को बिगाड़ने की बात यह आज, आज, आज मतलब ये करते आए हैं। समझ नहीं आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों को सत्ता का इतना इतनी मुजोरी क्यों आ चुकी है, क्योंकि सत्ता में वो पावर होता है, उनको लगता है कि हम कुछ भी बोल देंगे और हमारे ऊपर कहीं ना कहीं कार्रवाई नहीं हो सकती। लेकिन इस देश में संवैधानिक प्रणाली से इस देश का लोकतंत्र चलता है और संविधान के माध्यम से ही इस देश में लोकतंत्र चलता है। ये लोग भूल गए हैं कि इन, इनको चुनाव लड़ने के बाद में देश को पाँच साल इनको चलाने को मिलते हैं। देश इन किसी की ठेकेदारी नहीं है। आने वाले समय में 2024 में चुनाव में इसका फैसला भी हो जाएगा, लेकिन सत्ता किसी की नहीं होती, इस बात का इस सत्ताधारी लोगों ने ध्यान रखना चाहिए। बहरहाल कर्नाटक में बयान देने के बाद में साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर के ऊपर अभी तक की कोई कार्रवाई नहीं हुई है, क्योंकि पुलिस उन, उनकी है, सरकार उनकी है, उसी के साथ में इनके ऊपर कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पाती है। दुख, दुख की बात यह है कि जिस संविधान की कस्में खा करके, जिस संविधान के ऊपर हाथ खा करके, हाथ रख करके ये कसम खाते, उसी संविधान को बदलने की, ख़त्म करने की और ऐसे समुदाय, ऐसे धार्मिक समुदाय की भावनाओं को आहत करने की बात इनके नेताओं द्वारा की जाती है, क्योंकि ये संविधान को नहीं मानते हैं, क्योंकि ये संविधान को ख़त्म करने की बात करते हैं। खास करके बीजेपी के कई बड़े नेता हैं जो सीधा सीधा संविधान पर वार करते हैं, मुस्लिम समुदाय पर वार करते हैं। इस देश में एससी एसटी ओबीसी जो तबका है उसके ऊपर ये लोग बात, उनके ऊपर धार्मिक जो है स्टेटमेंट दे करके उनको चिढ़ाने का काम करते हैं। तो साथियों, इस बात को आप इस बात को समझना होगा। बहुजन समाज इन लोगों को आइडेंटिफाई नहीं कर पाया है। आप समझिए कि इन्होंने ही, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने ही इस देश के लिए शहीद हुए आईपीएस अधिकारी एटीएस के आईपीएस अधिकारी हेमंत करकरे साहब का भी वे अपमान करते हैं और मेरे श्राप के द्वारा उनकी मौत होती है, इनका भी, इनका ही ये बयान है। तो देखिए, इस देश में जो इस देश के लिए शहीद होता है, जिसकी जान चली गई इस देश की रक्षा करते हुए, उस देश, उस देश के एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर के लिए इनके मुंह से ऐसे शब्द निकलते हैं। तो साथियों, सोच सकते हैं कि इनकी मानसिकता कितनी घृणा वाली है। ये तुम लोगों से या फिर ये संवैधानिक मार्ग से चलने वाले लोगों से कितना कितना घृणा करते हैं। ये उन लोगों को, धार्मिक लोगों की भावनाएं आहत करके सांप्रदायिकता का माहौल देश में बना, बनाने का काम करते हैं, जिसके वजह से कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम का जो है मुद्दा लोगों के सामने आए और ये कहीं ना कहीं लोगों के धार्मिक भावनाओं को, धार्मिक भावनाओं को जकड़ करके कहीं ना कहीं चुनावी माहौल बनाने का काम करते हैं। तो साथियों, इस पूरे मामले को लेकर के, क्योंकि इस देश में संविधान भी संवैधानिक व्यवस्था है और इस देश में जो है ऐसी व्यवस्था बनाए रखना आपके हाथ में है। मैं ये सवाल आपके लिए छोड़ रहा हूँ क्योंकि आने वाले समय में 2024 का इलेक्शन बहुत नज़दीक है। भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने थोड़ा सब्र कर लेना चाहिए। मैं माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी से यह आग्रह करना चाहूँगा कि ऐसे जो लोग हैं जो ऐसा स्टेटमेंट देते हैं, जो संविधान के विरोध में बात करते हैं, जो इस देश में मुस्लिम और तमाम हिंदू समाज में जो भाईचारा है ख़त्म करने की बात करते हैं, इन लोगों के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। बहरहाल वो उनका काम कर रहे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट, जो कि कांग्रेस के नेता जयराम रमेश सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ जाने की बात कर रहे हैं, अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर क्या कहता है या फिर सुप्रीम कोर्ट की इसके ऊपर क्या टिप्पणी आती है। क्या इस देश में ऐसे स्टेटमेंट देने वाले लोगों का भी कुछ हो सकता है? क्या इस देश में हिंदू मुस्लिम के अलावा भी और भी इस देश में मुद्दे हैं, या फिर इस देश में ऐसे धार्मिक लोग जो कि पहले इनके ऊपर आरोप, बड़े-बड़े संगीन आरोप लगते हैं, आरोप के बाद में वह जमानत पर बाहर आने के बाद में भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन हो जाते हैं, उसके बाद में वो चुनाव लड़ते हैं। तो क्रोनोलॉजी समझना बहुत ज़रूरी है। साथियों, इस बात को लेकर के आप क्या सोचते हैं, क्योंकि आपकी राय बहुत ज़रूरी है। आपके लिए हम काम कर रहे हैं। The think हर खबर आप तक पहुंचाने के लिए, पहुंचाने की कोशिश करते आया है और करते रहेगा। बस आपका सपोर्ट चाहिए और आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। इन सारे सवालों के ऊपर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। बने रहे the think पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।